लेक्चर में हम class 10th maths NCERT chapter 6 triangles exercise 6.3 का प्रॉब्लम नंबर 1 सॉल्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पार्ट 2 में क्या दिया हुआ है, दो फिगर दिए हुए हैं ट्रायंगल्स के, और ये फिगर देख करके हमें बताना है कि क्या ये दोनों जो ट्रायंगल्स हैं वो similar हैं, और अगर similar हैं तो कौन सा similarity क्राइटेरिया यूज करके ये दोनों similar हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे तो दोनों ट्रायंगल्स की जो साइड्स हैं उसकी लेंथ दी हुई है, ठीक है। तो हम साइड्स के लेंथ के रेशियो चेक करते हैं, अगर कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के जो रेशियो हैं इक्वल आ रहे हैं, ठीक है, सभी साइड्स के, तो फिर वो similar ट्रायंगल हो जाएंगे। तो चलिए अगर इन दोनों ट्रायंगल की बात कर लें हम, तो इन गिवन ट्रायंगल्स हम बोल सकते हैं, इन गिवन ट्रायंगल्स देखिए AB जो है आपका, AB उसकी लेंथ है 2, तो AB divided by अगर हम QR कर लें, AB divided by QR, तो वो QR इसकी रेशियो क्या आ रही है, AB हमारी है वो 2 और QR है 4, तो 2/4 हो गया, ठीक है। तो ये हमारा आ गया 1/2 रेशियो, ठीक है। सिमिलरली हम दूसरे साइड को चेक करेंगे, BC की है 2.5, तो BC divided by RP, BC divided by RP की बात करें तो BC हमारी है 2.5 डिवाइडेड बाय RP जो है 5, तो ये भी हमारे 1.2 आए। और सिमिलरली अगर थर्ड साइड देखें, CA divided by PQ, तो CA हमारी है 3 डिवाइडेड बाय 6, ये भी हमारी 1/2 है। As AB divided by QR equal to BC divided by RP is equal to CA divided by PQ, ठीक है। Therefore अब देखिए कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स अगर हम बोलें तो ABC triangle और QRP ये दोनों ट्रायंगल के कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो इक्वल हैं, it means हमारा ये दोनों ट्रायंगल similar होगा, ठीक है। देयरफॉर बाय कौन सा प्रॉपर्टी हो जाएगा, SSS, means तीनों साइड जो है उसके रेशियो इक्वल है, तो side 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 similarity criteria, similarity Criterion triangle ABC, हमेशा देखिएगा आप ट्रायंगल जब लिखते हैं तो AB जिसके कॉरेस्पॉन्डिंग होगा वो नेक्स्ट आएगा, ठीक है। तो AB का कॉरेस्पॉन्डिंग साइड है यहाँ QR, ठीक है, QR, QRP, ठीक है, QRP और ABC ये दोनों similar ट्रायंगल है। ऐसा नहीं कि PQR और ABC आप लिख दीजिए, तो triangle ABC is similar to QRP। Okay friends, तो ये हमने डिस्कस किया क्वेश्चन नंबर 1 पार्ट 2 के सॉल्यूशन। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट विजिट करें। प्लेलिस्ट की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Okay friends, thank you.